हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको हम स्कूल के अंदर आई हुई 18,000 से भी ज़्यादा पियून के पदों पर सरकारी भर्तियों के बारे में जानकारी देंगे। बहुत ही अच्छी अपडेट है, पूरा कंप्लीट नोटिफिकेशन आ चुका है। अगर आप लोगों का एजुकेशन क्वालिफिकेशन केवल कक्षा पाँचवीं या कक्षा आठवीं पास का है और आप लोग सरकारी स्कूल के अंदर सरकारी प्यून या चपरासी के पदों पर सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं तो आज की वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट करेंगे कि वीडियो को अभी के अभी एक लाइक कर दें, क्योंकि इतनी फास्ट अपडेट लेकर आया हूं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें। और कंप्लीट डिटेल को समझने के लिए कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं, कहां से ये वैकेंसी आई है, कहां से आप लोग आवेदन करेंगे, कैसे आवेदन करेंगे, कैसे आपका सिलेक्शन होगा, सैलरी आपको कितनी मिलेगी, कब से लेकर कब तक आप लोगों का ये जो है तो आवेदन प्रोसेस चलेगा, इसके बारे में जानकारी आपको मिलने वाली है। तो वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें ताकि कंप्लीट इन्फॉर्मेशन समझ में आ सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहली बात कि यहाँ पे आपको सरकारी स्कूल की तरफ से प्यून के पदों पर सरकारी भर्तियों के नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे। नए नोटिफिकेशन है 2024 के लिए। टोटल यहाँ पे आपको 18,380 से ज़्यादा नंबर वैकेंसी मिलने वाली है। अगर आप लोग कक्षा पाँचवीं पास हैं या कक्षा आठवीं पास है तो आवेदन कर सकते हैं। अभी आप कहेंगे कि प्यून की पोस्ट है तो यहाँ पे दो क्वालिफिकेशन क्यों है, तो आपको बता दें कि प्यून के पदों पर पहले कक्षा पाँचवीं पास वालों की एंट्री अलाउ करी गई थी, यानी कि कक्षा पाँचवीं पास वाले आवेदन करते थे, लेकिन नियमों में बदलाव की वजह से इसको पाँचवीं से हटाकर कक्षा आठवीं पास कर दिया गया है। यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन देना होगा कि नहीं देना होगा, इसके बारे में आगे बात करेंगे। आपकी उम्र 18 से लेकर 40 साल के बीच में होनी चाहिए और ऑलमोस्ट यहाँ पे आपको 28 फरवरी 2024 तक का समय दिया जाएगा आवेदन करने के लिए। वैकेंसीज के शॉर्ट नोटिफिकेशन आ चुके हैं, प्रेस रिलीज्ड नोटिफिकेशन भी आ चुके हैं, मीन्स की न्यूज़पेपर की तरफ से जो नोटिफिकेशन आते हैं वो भी आ चुका है, उसके बारे में आपको आगे जानकारी देंगे। आइए ऑफिशियल वेबसाइट और नोटिफिकेशन के माध्यम से इस वैकेंसी की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन को समझते हैं। तो दोस्तों, आपको आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और आप लोग यहाँ पे कमेंट करते हैं फर्स्ट कमेंट के अंदर पिन कर दिया गया तो क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं। देख सकते हैं स्कूल पियून recruitment 2024 notification out किए गए हैं 18,380 पियून पोस्ट वैकेंसीज के लिए। इसके नीचे जैसे ही आप लोग आते हैं तो सबसे पहले आपको व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करने का ऑप्शन मिलता है, साथ ही साथ आप लोग टेलीग्राम चैनल के साथ भी कनेक्ट हो सकते हैं। देख सकते हैं एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से recruitment है पियून की। अधिक जानकारी के लिए Nokari Khabar dot com की वेबसाइट पे आ सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो प्रेस रिलीज्ड नोटिफिकेशन के अंदर अभी तक डेट्स के बारे में जानकारी नहीं दी गई, लेकिन अभी जो नया जवाब आया हुआ है, नया अपडेट आया हुआ है इस वैकेंसी को लेकर, उसके माध्यम से बताया जा रहा है कि पंद्रह जनवरी के आसपास से आपके आवेदन शुरू होंगे, जो कि पूरे एक महीने यानी कि चौदह फरवरी के आसपास तक चलेंगे। अप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री रहेगा, यानी कि आप लोग निःशुल्क इसके लिए आवेदन करेंगे। आपकी जो उम्र है वो अठारह से लेकर चालीस साल तक की होनी चाहिए। इसके अलावा छूट भी दिया जाएगा, उसके बारे में आगे बात करेंगे। आपकी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी अठारह हज़ार तीन सौ अस्सी के लगभग होने वाली है। पियून के पदों पर ये भर्तियां हैं। कक्षा पाँचवीं और कक्षा आठवीं पास वाले कैंडिडेट इन पदों पर आवेदन करने वाले हैं। ऑल इंडिया लेवल की आपको जॉब मिलेगी। आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन करेंगे। मेल और फीमेल, मेल और फीमेल यानी कि महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट इन भर्तियों के लिए आवेदन करेंगे। टुडे टॉप जॉब लिस्ट की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आज की नई सरकारी नौकरियां यानी कि यहाँ पे आज के नए क्वालिफिकेशन के बेसिस पे जितनी भी नौकरियां उनके बारे में जानकारी है। अगर आप लोग पियून के पदों पर सिलेक्शन पाते हैं तो अच्छा खासा गवर्नमेंट के हिसाब से सैलरी आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद देखिए आपका सिलेक्शन कैसे होगा, तो रिटन एग्जाम ऑफलाइन तरीके से आपका सिलेक्शन होगा और साथ ही साथ आपके डॉक्यूमेंट्स को भी वेरीफाई किया जाएगा। कैसे आप लोग आवेदन करेंगे उसके बारे में यहाँ पे जानकारी है, इसको देख सकते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट लिंक यहाँ पे दे दिए गए हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको शॉर्ट नोटिफिकेशन दिया गया, डाउनलोड नोटिफिकेशन के ऑप्शन पे क्लिक करते ही शॉर्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगा, उसको आप लोग जरूर देखें। अभी के लिए हम प्रेस रिलीज्ड नोटिफिकेशन की बात करते हैं तो देखिए यहाँ पे राजस्थान में स्कूल चपरासी भर्ती के लिए जल्द शुरू होने वाले हैं आवेदन, अठारह हज़ार पदों पर मिलेगा मौका। यह बता दें दिसंबर महीने के आखिरी डेट में ये दो हज़ार तेईस में नोटिफिकेशन आया था प्रेस रिलीज्ड। अभी नया बयान दो हज़ार चौबीस का है, जहां पे आपको बताया गया है कि जल्दी ही भर्ती शुरू होंगी। राजस्थान की सरकारी स्कूलों में जल्द चपरासी के पदों पर भर्ती होने वाली है। ये ऑल इंडिया लेवल की जॉब रहेंगी, अदर स्टेट के कैंडिडेट भी इनके लिए आवेदन कर पाएंगे। तो अगर आप लोग आवेदन करना चाहते हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि राजस्थान स्कूल चपरासी भर्ती फॉर्म भरने की प्रक्रिया जल्द शुरू होने वाली है। भर्ती से जुड़ा नोटिफिकेशन भी जल्द जारी होने वाला है। जानकारी की माने तो बहुत से योग्य और इच्छुक कैंडिडेट चपरासी भर्ती का राजस्थान में इंतजार कर रहे हैं। इस बार कुल अठारह हजार से भी अधिक पदों में संख्या में भर्ती को करवाया जाएगा। जो उम्मीदवार इस भर्ती प्रक्रिया का इंतजार कर रहे हैं, इस बार बड़ी संख्या में राजस्थान स्कूल पियून recruitment के लिए भर्ती को आयोजित करवाया जाएगा। राज्य के शिक्षा मंत्री के द्वारा बताया गया है कि इस बार कुल अठारह हजार से भी अधिक संख्याओं में भर्ती को करवाया जाएगा। जो उम्मीदवार इस भर्ती प्रक्रिया का इंतजार कर रहे हो भर्ती से जुड़ा अपडेट चेक करते रहें। यह भर्ती स्कूल में चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी के लिए आयोजित होगी। इस भर्ती में पहले योग्यता पांचवीं पास थी, यानी कि यहाँ पे पहले जो योग्यता थी वो पांचवीं पास थी, पर अब इस योग्यता को बढ़ा दिया गया तो ज़्यादा से ज़्यादा आठवीं पास किया जाएगा। इस भर्ती के लिए सबसे पहले उम्मीदवार को अपना एप्लीकेशन फॉर्म आवेदन की अंतिम तिथि से पहले भरना होगा। इसके बाद जो है तो भर्ती फॉर्म से पहले ऑफिशियल वेबसाइट का नोटिफिकेशन को एक बार आपको जरूर चेकआउट करना है। अगर आपको ये वैकेंसी अच्छी नहीं लगती तो यहाँ पे अदर गवर्नमेंट जॉब्स भी है, इनके लिए भी आप लोग आवेदन कर सकते हैं। जैसे ही कोई नया अपडेट आता है आपको इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिलेगी। अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ आप लोग बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।